हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैं हूँ आपकी हिंदी व्याकरण की अध्यापिका। मेरा नाम है सोनम खान। आज पढ़ेंगे हम पार्ट नंबर 31 जिसका नाम है अपठित गद्यांश, यानी कि अनसीन पैसेज। तो आइए बच्चों पढ़ना शुरू करते हैं। बच्चों, इससे पिछले पार्ट में आपको याद है हमने पढ़े थे अपठित पद्यांश, जिसमें हमें कोई कविता दी गई थी, उससे संबंधित प्रश्न दिए गए थे। इसी तरह होता है अपठित गद्यांश, यानी कि एक गद्य के रूप में हमें कुछ एक अनुच्छेद दिया जाता है, उसे हमें पढ़ना होता है, उसी गद्य से आधारित हमसे कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए देखिए, अपठित गद्यांश का वास्तविक अर्थ है ऐसा गद्यांश जिसे हमने पहले कभी नहीं पढ़ा। इस पाठ में हम कुछ ऐसे ही गद्यांश पढ़कर उन पर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देंगे। बच्चों, एक अपठित गद्यांश पढ़ते हैं। शुरू में धूम्रपान लोग फैशन के तौर पर करते हैं और धीरे धीरे फैशन व्यसन में परिवर्तित हो जाता है। व्यसन होने पर उसे छोड़ना कठिन हो जाता है। तुम अनेक पत्र पत्रिकाओं में धूम्रपान से होने वाली हानियों को पढ़ चुके होंगे। धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है। इसका ज्यादा सेवन करने से खांसी, श्वसन रोग, फेफड़ों की खराबी और कैंसर जैसे असाध्य रोग भी हो सकते हैं। बीड़ी सिगरेट के धुएं में निकोटीन होता है जो घातक होता है। धूम्रपान से स्वास्थ्य के साथ साथ धन की भी हानि होती है। धूम्रपान से स्वास्थ्य पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव को देखकर ही सरकार ने बीड़ी सिगरेट निर्माताओं को सिगरेट की डिब्बी पर यह वैधानिक चेतावनी, धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, छापना अनिवार्य कर दिया है। बच्चों, हमने अभी एक गद्यांश पढ़ा। अब हम इस पर आधारित कुछ प्रश्न करेंगे। उपयुक्त गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। पहला प्रश्न देखिए, बीड़ी सिगरेट के धुएं में कौन-कौन सा पदार्थ होता है एवं उसका मानवता के स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका उत्तर है, बीड़ी सिगरेट के धुएं में निकोटिन नामक विषैला तत्व होता है जो प्राणघातक होता है। दूसरा, धूम्रपान की हानियों के प्रति लोगों को सचेत करने के लिए सरकार ने क्या निर्णय किया है? धूम्रपान की हानियों के प्रति जनता को जागरूक बनाने के लिए सरकार ने निर्णय लिया कि बीड़ी सिगरेट की डिब्बियों पर यह छापना जरूरी होगा कि धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तीसरा प्रश्न देखिए, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक दीजिए। इस गद्यांश का शीर्षक होगा धूम्रपान से हानियां। चौथा प्रश्न देखिए, धूम्रपान की आदत कैसे पड़ती है? शुरू शुरू में लोग फ़ैशन के कारण धूम्रपान करते हैं तथा धीरे धीरे यही फ़ैशन आदत में परिवर्तित हो जाता है। तो इस कारण हमें धूम्रपान की आदत हो जाती है। एक और देखिए प्रश्न, धूम्रपान के सेवन से कौन कौन सी बीमारियाँ लग जाती हैं? धूम्रपान से खांसी, सांस के रोग, फेफड़ों के रोग एवं कैंसर जैसी असाध्य बीमारियाँ हो जाती हैं। तो बच्चों, हमने एक गद्यांश पढ़ा, उससे आधारित कुछ प्रश्न थे, उनके उत्तर भी दिए। अब एक और गद्यांश पढ़ते हैं। मनुष्य ने स्वार्थवश बहुत से पौधों एवं वनों को काटा है। वनों की कमी के कारण जलवायु में परिवर्तन आया है, ज़मीन बंजर होने लगी है तथा प्रकृति का संतुलन बिगड़ गया है। पौधे मिट्टी से खनिज लवण और पानी लेते हैं। मिट्टी पौधों की वृद्धि के लिए अति आवश्यक है। पौधों की जड़ें मिट्टी के कणों को जकड़े रहती हैं और उसे बह जाने से रोके रखती हैं। ज़मीन पर गिरे हुए पत्ते भी ऊपर की मिट्टी को पानी के साथ बहा ले जाते हैं। इसे मिट्टी का कटाव कहते हैं। मिट्टी के कटाव से महत्वपूर्ण जैविक पदार्थ खो जाते हैं तथा भूमि बंजर हो जाती है। प्राय यह भी देखा गया है कि जहाँ वन अधिक नहीं होते, वहाँ वर्षा कम होती है और जब होती है तो बाढ़ आ जाती है। बाढ़ के कारण एक और हानि ये होती है कि मिट्टी बह बह कर जल स्रोतों पर जमा हो जाती है, जिससे उसकी गहराई कम हो जाती है। बच्चों, हमने जो गद्यांश पढ़ा है उससे आधारित प्रश्न पढ़ते हैं। उपयुक्त गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला देखिए, वनों की कमी का क्या दुष्प्रभाव पड़ा? वनों की कमी के कारण जलवायु में परिवर्तन आया है, ज़मीन बंजर होने लगी है तथा प्रकृति का संतुलन बिगड़ गया है। दूसरा प्रश्न देखिए, मिट्टी का कटाव किसे कहते हैं? मिट्टी की ऊपरी सतह का पानी द्वारा अपने साथ बहा ले जाना मिट्टी का कटाव कहलाता है। तीसरा प्रश्न देखिए, मिट्टी के कटाव से कौन कौन सी हानियाँ होती हैं? इसका उत्तर है, मिट्टी के कटाव से महत्वपूर्ण जैविक पदार्थ खो जाते हैं तथा भूमि बंजर हो जाती है। चौथा प्रश्न देखिए, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक बताइए। उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक है वनों का महत्व। तो बच्चों, हमने एक और गद्यांश देखा, उस पर आधारित कुछ प्रश्न देखिए। इसी तरह आपको नीचे कुछ गद्यांश दिए जा रहे हैं, आप लोग उन्हें पढ़ेंगे और उनसे संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए हैं, उनके उत्तर आप देंगे इस गद्यांश को पढ़कर। यह है आपका गृह कार्य। इसके साथ ये पाठ होता है हमारा समाप्त। इस पाठ के साथ साथ बच्चों, ये पुस्तक होती है हमारी यहाँ समाप्त। हमने जो भी पढ़ा है आप लोग उसका अच्छे से अभ्यास करिए, खूब मेहनत करिए। अब हम मिलेंगे आपसे अगली कक्षा में, तब तक के लिए बाय बच्चों।